हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Newideasyt में। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ में एक छोटी सी टिप्स शेयर करने जा रहे हैं। अगर आप एम एस ऑफिस यूज़ करते हैं और आप उसमें कोई भी एप्लीकेशन, चाहे वो आपका एम एस एक्सेल हो, एम एस वर्ड हो, एम एस पावर पॉइंट हो, कोई भी एम एस ऑफिस का एप्लीकेशन हो और आप उसकी फ़ाइल में पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो आप ये काम कैसे कर सकते हैं, आज मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। सो गाइस, मैं आपको यहाँ पर जो एग्जांपल देने जा रहा हूँ, मेरे पास एक एक्सेल फाइल है जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ डेटा लिखा हुआ है। मैं चाहता हूँ इस फाइल में पासवर्ड लगाना, तो आप पासवर्ड कैसे लगाएंगे? तो करना क्या है, आपको करना है कंट्रोल प्लस एस। अगर आपकी फ़ाइल पहले से सेव है तो आपको यहाँ पर प्रेस करना है एफ ट्वेल्व। एफ ट्वेल्व प्रेस करते ही आपके सामने एक सेव एज का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर सबसे पहले फाइल नेम देना है, देन इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा टूल्स का, थोड़ा मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ। इस टूल्स पे आपको क्लिक करना है, तो हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा जनरल ऑप्शंस का, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जिसमें आपको टाइप करना है पासवर्ड, कि आप इस फाइल को ओपन करने के लिए इसमें कौन सा पासवर्ड लगाना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पर डाल दिया है एग्जांपल के तौर पर वन टू थ्री। देन इसके बाद ये पासवर्ड है इस फाइल को ओपन करने का, लेकिन आप चाहते हैं कि फ़ाइल भी ओपन हो जाए और मैं उसमें कुछ मॉडिफिकेशन भी कर सकूं, मैं उसमें कुछ एडिट कर सकूं, डिलीट कर सकूं, इंसर्ट कर सकूं, तो उसके लिए पासवर्ड रख सकते हैं आप और कुछ दूसरा। तो हमने यहाँ पर ले लिया है फोर फाइव सिक्स, यानी कि फ़ाइल को ओपन करने के लिए वन टू थ्री और उसमें मॉडिफाई करने के लिए फोर फाइव सिक्स। मैंने यहाँ पर ओके कर दिया है। ओके करने के बाद ये आपसे पूछेगा री इंटर पासवर्ड टू प्रोसीड, तो आपको यहाँ पर जो फाइल ओपन करने के लिए आपने पासवर्ड फिल किया था वो आपको यहाँ पर फिल करना है। तो मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ वन टू थ्री एंड इसके बाद आपको करना है ओके। ओके करने के बाद जो आपने पासवर्ड मॉडिफाई करने के लिए डाला था वो आपको यहाँ पर फिल करना है। तो हमने मॉडिफाई करने के लिए फोर फाइव सिक्स इस पासवर्ड को एंटर किया था, तो मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है। देन आपको यहाँ पर ओके कर देना है और ओके करने के बाद आपको इस फाइल को जहाँ पर भी सेव है आप यहाँ से उस लोकेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इस फाइल को डेस्कटॉप पर सेव करने वाला हूँ और मैं इसका नाम कर देता हूँ लाइक पासवर्ड, ठीक। एंड इसको हमने यहाँ पर सेव पर क्लिक कर दिया। सेव पर क्लिक करते ही जो ये पा-, जो ये फाइल थी वो पासवर्ड से प्रोटेक्ट हो जाएगी। मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक फ़ाइल आ चुकी है पासवर्ड के नाम की। तो मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो ये पूछेगा कि भैया जी आप यहाँ पर उस पासवर्ड को फिल कीजिए। तो मैं यहाँ पर चूँकि फ़ाइल को ओपन करने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर वन टू थ्री मैं लिख दूंगा और मैं यहाँ कर दूंगा ओके। ओके पर क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछ रहा है कि आप इस, अगर आप यहाँ पर जो पासवर्ड फिल करेंगे तो उसके हिसाब से आप उस फाइल में कुछ भी एडिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप पासवर्ड फिल करना नहीं चाहते हैं, आप सिर्फ फाइल को पढ़ना चाहते हैं, रीड करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए रीड ओनली पे। तो हमने यहाँ पर रीड ओनली पे क्लिक कर दिया है, तो जो फाइल है ये सिर्फ और सिर्फ रीड ओनली मोड में ओपन हो गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं लिख के आ चुका है कि जो ये फाइल है ये रीड ओनली मोड में ओपन है। अगर मैं यहाँ पर कुछ भी लिखता हूँ तो वो कंटेंट इस फाइल में सेव नहीं होगा। लेट्स मैंने यहाँ लिखा satyamsahu, ठीक है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया है, इसको हमने सेव किया। तो सेव करने पर क्या होगा, ये देखिए लिख के आ चुका है password XLS is read only. जो ये फाइल है ये सिर्फ और सिर्फ रीड ओनली मोड में है। अगर आप इसको सेव करेंगे तो एक नई फाइल बन जाएगी, लेकिन इस फाइल में सेव नहीं होगा। तो मैं इसको यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ और मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ, ठीक है। देन इसके बाद आपने यहाँ पर देखा कि इसमें कोई भी चेंजमेंट नहीं हो पाया। जैसे मैं इसमें चेंजमेंट करने का ट्राई कर रहा था तो वो एक नई फाइल क्रिएट कर रहा था, लेकिन मैं चाहता हूँ ये फाइल ओपन भी हो जाए और मैं इसमें कुछ मॉडिफाई भी कर सकूँ। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले उस पासवर्ड को फिल करूँगा जो हमने फाइल को ओपन करने के लिए यहाँ पर दिया था। तो मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है वन टू थ्री, मैंने ओके पर क्लिक किया। देन इसके बाद मॉडिफाई करने वाला पासवर्ड था फोर फाइव सिक्स, तो हमने यहाँ पर फोर फाइव सिक्स को एंटर कर दिया है और हमने यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करते ही देखिए आपके सामने जो फाइल थी ओपन हो जाएगी। अगर मैं जो इसमें चाहूँ चेंजमेंट कर सकता हूँ। मैंने यहाँ पर लिख दिया है आ, सत्यम, satyamsahu, इसको हमने सेव किया तो आप यहाँ देखेंगे कि जो फाइल थी उसमें जो हमने कंटेंट ऐड किया था वो इस फाइल में सेव हो चुका है। अगर मैं इस फाइल को दोबारा से ओपन करूँगा तो ये फाइल पुनः ओपन हो जाएगी। तो आप इस टाइप से एम एस ऑफिस की किसी भी एप्लीकेशन फाइल पे, चाहे वो आपकी एक्सेल फाइल हो, वर्ड फाइल हो, पावर पॉइंट फाइल हो, कोई भी फाइल हो, आप उसमें पासवर्ड लगा सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है, आप चाहते हैं कि आपके साथ ऐसी छोटी छोटी टिप्स शेयर करता रहूं, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.